अटूट श्रद्धा होना चाहिए कि इसमें अनंत शक्ति है, अनंत शक्ति संपन्न है, ये महान पवित्र आत्माओं के नाम है। <coughs> ऐसा अपनी श्रद्धा में आना चाहिए। और समझ सकते हैं तो स्वाध्याय करके अरहंतों का स्वरूप कैसा होता है, सिद्धों का स्वरूप कैसा होता है, पांचों परिभाषा, पांचों परमेष्ठियों के स्वरूप को शास्त्रों से जानना चाहिए। और नहीं जानने में आए पर यह मानना चाहिए कि इस मंत्र में अनंत अचिंत शक्ति है और महान पवित्र है। जैसे अंजन चोर ने भली अर्थ नहीं समझा, लेकिन श्रद्धा इतनी थी कि यह शक्तिमान मंत्र जिसके मेरे पास है तो मेरा कोई भी कुछ बिगाड़ नहीं सकता। जैसे मैंने सुबह कहा था ना, कभी भी दुश्मन तुम्हारे सामने बद्दुआ देवे तुम्हें कुछ नहीं करना, सारे देवता तुम्हें आके घेर के खड़े हो जाएं मारने के लिए, तुम्हें कुछ नहीं करना, तुम नमोकार मंत्र पढ़ने लेना, देवता की मजाल नहीं जो तुम्हें छू ले। देवता की मजाल नहीं है कि तुम्हें छू ले। तुम कैसे भी नमोकार मंत्र, जहां तुम्हें डर लगने लग जाए नमोकार मंत्र, मजाल नहीं कि वो छू ले देवता। हमारे शास्त्र में कहानी है, एक देवता साक्षात सुभौम चक्रवर्ती को मारने आया, लेकिन सुमोर चक्रवर्ती भय के कारण क्या पढ़ना, भय से पढ़ने लगा वो भी, भय नमोकार मंत्र। देवता घबरा गया, अब तो मैं छू नहीं सकता इसको, <coughs> क्योंकि ये नमोकार मंत्र, नमोकार मंत्र पढ़ रहा है, ये तो मैं छू नहीं सकता इसको। परिणाम क्या हुआ? देवता ने कहा कि जब तक ये नमोकार मंत्र पड़ेगा मैं इसको छू भी नहीं पाऊंगा। तो उसने नमोकार मंत्र पर पैर रखवाया, उठा के फेंक दिया। उससे सिद्ध होता है जैन आगम के अनुसार रावण की शक्तियां क्यों काम नहीं की, क्योंकि सीता नमोकार मंत्र के उच्चारण कर रही थी। दिव्य शक्तियां नमोकार मंत्र के सामने कभी भी कुछ भी नहीं कर सकती। नमोकार मंत्र पढ़ना तो ऐसी शक्ति, ऐसी श्रद्धा आपकी होना चाहिए कि नमोकार मंत्र मेरे पास है, संसार की सबसे बड़ी निधि सुरक्षा कवच मेरे पास है, ऐसा अनुभव करना चाहिए।